Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा, 12 जून से NTPC CBT 2 exam शुरू हो रहा है और जुलाई के महीने में आपका ग्रुप डी का भी एग्जाम होने की पूरी संभावना है। तो इस वीडियो में दोस्तों इन दोनों एग्जाम के लिए हम एक शानदार practice test डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि दोस्तों सिर्फ उसी तरह के सवाल डिस्कस करेंगे जिस तरह के सवाल आजकल पूछे जा रहे हैं। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों, यही सवाल ही हूबहू आपके शिफ्ट में भी पूछा जा सकता है। हम पूरे 40 सवाल इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये सारे क्वेश्चन का जो पीडीएफ है वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसका जो क्विज है हमारा एप्लीकेशन में भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों पहला सवाल देखते हैं, किस टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का टाइटल जीती है? काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी मेरे साथ साथ कमेंट बॉक्स में आंसर बताते चलिए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। 2021 का जो टाइटल है हिमाचल प्रदेश जीता है। विजय हजारे ट्रॉफी ये क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी है और सबसे ज़्यादा बार ये ट्रॉफी किसने जीता है? तमिलनाडु ने जीता है 5 बार। और हिमाचल प्रदेश का ये पहला टाइटल था, फर्स्ट टाइटल था। तो किसको हरा करके जीता? तमिलनाडु को हरा करके जीता। कहाँ पे ये आयोजित हुआ था? जयपुर में आयोजित हुआ था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा महाराष्ट्र का लोकप्रिय लोक नृत्य है? चलिए बताइए महाराष्ट्र का लोक नृत्य कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमाशा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ये सवाल कई बार रिपीट हुआ है आपके एनटीपीसी के एग्जाम में और ग्रुप डी के एग्जाम में। नेक्स्ट सवाल है, कादम्बरी ये जो ग्रंथ है इसके रचयिता कौन है? कादम्बरी के रचयिता हैं बाणभट्ट, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। और ये जो बाणभट्ट थे ये हर्ष का दरबारी कवि थे, जिसने हर्षचरित, इन्होंने हर्षचरित भी लिखा है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। आप देखे होंगे 2021 का करंट अफेयर से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं, तो मैंने 2021 का ही करंट अफेयर लिया है ज़्यादा। तो सही आंसर इसका क्या होगा बताइए। किसे रामानुजन पुरस्कार दिया गया? 2021 का रामानुजन पुरस्कार किसे दिया गया? सही आंसर होगा option C professor Neena Gupta को 2021 का रामानुजन पुरस्कार दिया गया है। और ये पुरस्कार जो है इसको गणित के क्षेत्र में दिया जाता है और प्रोफेसर नीना गुप्ता ये कोलकाता से बिलोंग्स करती है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, हमारा एप्लीकेशन का जो अपडेटेड वर्जन लॉन्च हो चुका है, जहां पे दोस्तों आपको क्विज सेक्शन और पीडीएफ सेक्शन दोनों मिल जाएंगे, जिसमें कि सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, साइंस के, करंट अफेयर के सभी प्रीवियस ईयर पेपर भी मिल जाएंगे। साथ साथ दोस्तों सभी टॉपिक के क्विज भी मिल जाएंगे, आपको हिंदी में भी मिल जाएगा, इंग्लिश में भी मिल जाएगा। मज़े से यहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हैं, सभी को याद कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि पिछले 5 साल के जितने भी railway exam हुए हैं उन सभी के दोस्तों क्वेश्चन आंसर यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज मिल जाएंगे। 2021 का, 2022 का करंट अफेयर का पीडीएफ भी मिल जाएगा। इससे अच्छा एप्लीकेशन आपको कहीं भी नहीं मिलेगा ग्रुप डी एग्जाम का प्रिपरेशन करने के लिए। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, डाउनलोड कर लीजिएगा इसको, बड़ी मेहनत से आपके लिए बनाया गया है। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में।
नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, किसे सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये भी 2021 का पुरस्कार सम्मान से है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर हो जाएगा दामोदर मोजो को सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया और ये कोंकणी भाषा के एक उपन्यासकार हैं। तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्य कार्यालय कहाँ पर स्थित है? विश्व व्यापार संगठन का मुख्य कार्यालय कहाँ पे स्थित है? सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा इसका जो मुख्यालय है जेनेवा में स्थित है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती? अभी हाल ही में 2022 का है ये करंट अफेयर। हाल ही में twelfth senior men's national hockey championship किसने जीता? सही आंसर इसका होगा हरियाणा। ऑप्शन ए सही आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से किस शहर में केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान संस्था का अनुसंधान संस्था स्थित है? किस शहर में स्थित है? ऑप्शन बी मैसूर शहर में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट दोस्तों है, आईसीसी पुरुष 2020 क्रिकेट विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। ये कौन सा देश करेगा? सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया इसका मेजबानी करेगा। ऑप्शन ए सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल है, मध्य रेलवे का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? जो सेंट्रल रेलवे है, सेंट्रल रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सही आंसर होगा मुंबई में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, राष्ट्रीय महिला दिवस जो कि सरोजिनी नायडू की जयंती है, इसको कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस ये कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, वर्ष 2022 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही आंसर क्या होगा? वर्ष 2022 में 128 लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसमें कि चार लोगों को पद्म विभूषण, उसके बाद सात लोगों को पद्म भूषण एंड 107 लोगों को पद्मश्री। माफ़ कीजिएगा, ये जो पद्म भूषण है ये 21 लोगों को दिया गया है, चार, इक्कीस एंड 107। तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं, खैबर दर्रा ये कहाँ स्थित है, किस देश में स्थित है, यहाँ पे पूछा गया है खैबर दर्रा। सही आंसर हो जाएगा पाकिस्तान में स्थित है खैबर दर्रा। क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभयारण्य कौन सा है? क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा जो वन्यजीव अभयारण्य है वो है कच्छ रेगिस्तान वन्यजीव अभयारण्य, ये राजस्थान में स्थित है। याद रखिए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, माउंट आबू में दिलवारा मंदिर जो है वो किसका मंदिर है? बौद्ध मंदिर है, सिख मंदिर, जैन मंदिर या बिरला मंदिर? सही आंसर होगा जैन मंदिर है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, गुमटी वन्यजीव अभयारण्य ये किस राज्य में स्थित है?
गुमटी वन्यजीव अभयारण्य ये त्रिपुरा में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, किस राज्य में सरकार बच्चों को फ्री स्मार्टफोन योजना के तहत फ्री स्मार्टफोन वितरित की जाएगी? सही आंसर होगा इसका उत्तर प्रदेश। ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट है, लोक नृत्य शैली यक्षगानम ये भारतीय का किस राज्य से जुड़ी है? यक्षगानम ये किस राज्य से जुड़ी है? सही आंसर होगा कर्नाटक राज्य से ये जुड़ी है। ऑप्शन सी सही आंसर है। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस ये कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस ये सात अप्रैल को मनाया जाता है। क्या मुझे बता सकते हैं इसका थीम क्या था? इस बार जो मनाया गया विश्व स्वास्थ्य दिवस, इस बार का थीम क्या था? कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट सवाल है, अमेजन के सीईओ कौन है? अमेजन के सीईओ हैं एनडी जेसी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, निर्विवादित भारतीय भूभाग में निम्नलिखित में से कौन सा शिखर सबसे ऊंचा है? निर्विवादित भारतीय भूभाग में निम्नलिखित में से कौन सा शिखर सबसे ऊंचा है? सही आंसर क्या होगा? माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंदा देवी, नंगा पर्वत। सही आंसर होगा कंचनजंगा, ये निर्विवादित भारतीय भूभाग में सबसे ऊंचा शिखर है। तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं, BBC Indian sports women of the year award 2021 का ये अवार्ड किसने जीता है? सही आंसर होगा साइना नेहवाल। ऑप्शन बी सही आंसर होगा, याद रखिए। दोस्तों अगला सवाल है, आनंद मठ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? काफ़ी आसान सवाल है, बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। सही आंसर होगा इसका बंकिम चंद्र इस पुस्तक के लेखक हैं आनंद मठ के। नेक्स्ट है, हाल ही में मायामी ओपन टेनिस टाइटल 2022 किसने जीता? हाल ही में मायामी ओपन टेनिस टाइटल 2022 किसने जीता? सही आंसर होगा ईगा स्याप्तेक। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, भारत और किस देश के बीच में खंजर नामक सैन्य अभ्यास हुआ? भारत और किस देश के बीच में? किर्गिस्तान के बीच में खंजर नामक सैन्य अभ्यास हुआ। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के प्रमुख कौन है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के प्रमुख कौन है? थॉमस बैच इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट सवाल है, बैनरघाट नेशनल पार्क ये किस राज्य में स्थित है? कर्नाटका राज्य में स्थित है। फ्रीडम बिहाइंड बार्स ये जो पुस्तक है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? फ्रीडम बिहाइंड बार इस पुस्तक के लेखक हैं किरण बेदी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। तो यहाँ पे हमारा ख़त्म होते हैं चालीस सवाल। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, हमारा quiz kraze aplication को अभी तुरंत ही डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे दोस्तों सब कुछ मिल जाएगा, चाहे वो करंट अफेयर हो गया, स्टैटिक जीके हो गया, पिछले पाँच साल के railway exam के सभी पेपर मिल जाएंगे, साथ साथ सभी को टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा। तो अभी तुरंत ही डाउनलोड कर लीजिए, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।